तो हेलो एवरीवन, तो ये एक अपडेट है fancraze रिलेटेड। इसके रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया था, ये स्क्रीन में आप देख सकते हो। ये जो वीडियो है, ये वीडियो मैंने डाला था दिसंबर में। तो उसमें मैंने ये बताया था कि ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप लोग क्रिकेट का nft परचेज़ कर सकते हो। और ये जो प्लेटफॉर्म है ये icc के साथ पार्टनरशिप में। और साथ में और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, ये जो कंपनी है ये बहुत सारे अलग-अलग ऐसे स्पोर्ट ब्रांड के साथ, मतलब जो अथॉरिटी है स्पोर्ट के उनके साथ, जैसे एनबीए हो गया वैसे उनके साथ टाई अप करके रखे और उनके अलग-अलग मार्केट प्लेस बना हुआ है जहाँ पे हम लोग NFTs परचेस करके ट्रेड कर सकते हैं। जैसे कि ये जो वीडियो आ रहा है आपको देख रहे हो, जो ये छक्का था 2011 वर्ल्ड कप का, ये भी nft कोई ओन कर सकता है। और ये nft मान लीजिए आपने ओन किया तो कोई ना कोई तो ऐसा होगा ही जो इसको परचेस करने की मतलब ट्राई करेगा। तो जितना मतलब लोग ज़्यादा होंगे, इस nft का फ़ैन बेस जितना ज़्यादा होगा उतना ही आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो यहाँ पे ये जो कंपनी है, दो आज से एक दिन पहले ट्वेंटी एट, ट्वेंटी सेवन को, ट्वेंटी सेवन को इन लोगों ने पहला ड्रॉप दिया है, जिसमें हम लोगों ने मतलब पैसा दे के कुछ nft बंडल इनका परचेस किया है। तो ऐसे नहीं कि हमें nft दिखाया गया हो, जैसे ये वीडियो क्लिप दिखाया गया और उससे हम लोग परचेस किया, ऐसा नहीं है। मतलब उसमें ऐसा था कि हम लोग एक पैक परचेस करेंगे और पैक के अंदर कुछ भी हो सकता है। तो उनका तीन पैक था, तो उसमें से मैंने तीन पैक परचेस किया था। तो क्या-क्या पैक है वो मैं बताता हूँ, और दो अकाउंट से मैंने परचेस किया और कौन-कौन सा nft मुझे मिला है वो बताता हूँ, और थोड़ा बहुत अपडेट है वो मैं आगे बताऊँगा। तो सबसे पहले तो ये जो अकाउंट है उसमें मैं आपको लेके चलता हूँ। इसमें अगर मैंने, मैं अपना प्रोफाइल खोलता हूँ तो उसमें आप देख सकते हो मेरे पास बस इसमें एक ही nft होगा, यहाँ पे एक नहीं दो nft होगा। एक्चुअली क्या है, मैंने परचेस किया एक nft और एक मुझे रिवार्ड के तौर पे मिला है, क्योंकि मैंने इस अकाउंट से लोगों को मतलब ये किया था, रेफ़र किया था, जिस कारण से मुझे मिला है। और ये एक बेस पैक था, जिस कारण से आप देख सकते हो नीचे लिखा हुआ है कॉमन NFTs। तो ये दोनों कॉमन nft है, इनका प्राइस मार्केट में कम भी हो सकता है, उतना ज़्यादा नहीं होगा। तो इसमें मुझे दो मिला, एक ये कॉट्रल का है और ये एक मोर्ने मॉर्कल का है, दो मतलब विकेट का होगा ये दोनों। इनका प्राइस ज़्यादा नहीं होगा। और इन, इनको परचेस करने में के लिए मैंने कितना नाइन डॉलर मतलब स्पेंड किया। वो जो पैक था, जो पैक मैंने परचेस किया था, मैं दिखाता हूँ पैक में जाके, उस पैक का प्राइस ये देखिए, यहाँ पे ऐसे पैक था, तो मैंने ये परचेस किया था बेस पैक नाइन डॉलर का, और इसके साथ मुझे रिवर्ट ये वाला मिला था। तो मुझे दो nft मिले इस अकाउंट में। और एक दूसरा अकाउंट है जो ये है, इसमें मैंने क्या किया था, जो फोर्टी नाइन डॉलर का एक पैक था उनका, वो परचेज़ किया था मैंने, और उसके अंदर मुझे तीन nft मिले, और उसके छोड़ के मुझे एक रिवार्ड के तौर पे और एक मिला जिसके अंदर मुझे एक nft मिला। तो यहाँ पे जैसे ये जो कॉमन वाला आप देख रहे हो राइट साइड में रसल वाला, वो मुझे उस फ्री वाले में मिला। और ये मालिंगा का एक विकेट था यॉर्कर वाला, वो रेयर कैटेगरी में है, मतलब इसका प्राइस हो सकता है अच्छा खासा होगा, वो मिला। उसके बाद ये रोहित शर्मा का एक सिक्स था पाकिस्तान के खिलाफ, वो मिला, जो ये एपिक कैटेगरी में है, तो इसका प्राइस और भी ज़्यादा हो सकता है। और एक कॉमन कैटेगरी के मिलना, ये अपना जो रूट का एक सिक्स है, तो ऐसा है। तो ये जो NFTs है, जैसे कि अगर इन्होंने जो ड्रॉप किया अभी, इन्होंने 2015 और 2019 वर्ल्ड कप जो हुआ icc का, उसी के क्लिप्स को ड्रॉप किया। तो सोच लीजिए जिनको वो धोनी वाला वो जो रन आउट है वो मिला होगा, या फिर जिसको ये जो आखिरी बॉल में जो ये सुपर ओवर वाला जो आखिरी बॉल में इंग्लैंड जीता वो वाला क्लिप मिला होगा, तो वो बिल्कुल लेजेंडरी कैटेगरी में आएगा वो सब, और उसका मतलब वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होगा। तो वैल्यू कहाँ पे डिसाइड होगा वो मैं बताता हूँ। इनका मार्केट प्लेस, ये ऊपर आप देख सकते हो मार्केट प्लेस, उसमें जैसे ही क्लिक करता हूँ मैं, थर्टी जनवरी को ये ओपन होगा, तो मतलब कल ओपन होना चाहिए ये। तो जब मार्केट प्लेस ओपन होगा तब हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारा जो लिस्टिंग है, ये जो nFTs है उसको लिस्ट कर सकते हैं, और लिस्ट करने से क्या होगा, कोई आके इसमें से परचेस कर सकता है। तो ऐसा होगा, ट्रेड हो होगा तब NFTs का। तो इसका एक मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। मैं अगर यहाँ पे सर्च करता हूँ गूगल में N B A N F T, तो इसमें आप एक चीज़ देख सकते हो, इनका जो ये जो है N B A top shot dot com, ये एक वेबसाइट है, सेम यही कंपनी है। इंडिया में icc का जो cricket nft है उसका नाम है fancraze, ये ये जो वेबसाइट है ये, और सेम कंपनी डेपर लैब करके एक है, उसी कंपनी ने एन बी ए के साथ टाई अप करके ये वेबसाइट लॉन्च किया जिसका नाम है N B A top shot dot com. तो इसमें अगर मैं आपको दिखाता हूँ मार्केट प्लेस में जाके जो इसका जो लेजेंडरी NFTs है कितने प्राइस प्राइस में बिक रहा है वो बताता हूँ मैं आपको। इंडिया में उतना वैल्यू नहीं जाएगा, क्रिकेट का उतना नहीं जाएगा, धीरे धीरे जाएगा। जिसकी ये नीचे वाले आप देख सकते हो बहुत ही कम रेंज का है, जैसे twenty three dollar twenty six dollar average price है इनका। लेकिन मैं मोस्ट वैल्यूएबल लिस्टिंग जो है उसमें जाता हूँ जिसके प्राइस सबसे ज़्यादा है। ऐसे प्राइस क्या आएंगे, जैसे कि अभी धीरे धीरे अगर लॉन्च होता जाएगा, 2011 वाला जो इंडिया का विनिंग मोमेंट है वो लॉन्च होगा, या फिर टू नाइनटीन एट्टी थ्री का वर्ल्ड कप का वो विनिंग मोमेंट, तो इंडियन के लिए तो वो बहुत ही ज़्यादा मतलब वैल्यूएबल होगा। और क्या पता प्लेयर्स लोग ही खरीद कर रखें, ये भी हो सकता है, क्योंकि प्लेयर लोग जो है जैसे कि रोहित शर्मा हो गया, बुमराह हो गया, ये लोग भी इसको मतलब इसके साथ मतलब है टाई अप में है। तो इसका मुझे सही से नहीं पता इसका क्या होगा कि हमें दूसरे प्लेयर्स का मिलेंगे या नहीं, जो लोग अभी टाई अप में नहीं है उनका। तो और एक चीज़ मैंने जो देखा है इसका, ये जो क्रिकेट का है ये लोग लॉन्च करने वाले हैं, शायद कोई Metaverse लॉन्च करने वाले हैं। Metaverse क्या है, उसमें शायद हम लोग इस nft को यूज़ करके कुछ कर सकते हैं, जो भी होगा वो तो फ्यूचर प्लान है इनका। तो मैंने बस ऐसे परचेस करके रखा कि आगे अगर इसका प्राइस बढ़ा तो जाके मैं सेल करूँगा। तो ऐसे कोई ये नहीं है कि मैंने परचेस किया तो अभी तुरंत मुझे सेल करके प्रॉफिट लेना है, ऐसे नहीं। मैंने ऐसे ही परचेस किया देखने के लिए, अगर इंक्रीज़ हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं इसके लिए। तो ये इनका जो वेबसाइट है वो बहुत ज़्यादा स्लो है, पता नहीं क्यों मार्केट प्लेस ओपन होने में बहुत टाइम लग जाता है। तो मैं अभी जब भी ओपन होता है मार्केट प्लेस तब फिर से वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। तो यहाँ पे ये ओपन तो हो नहीं रहा, पता नहीं क्यों। तो मैं आपको दूसरा चीज़ दिखाता हूँ, ये वाला छोड़ के इनका जो ये जो वेबसाइट है इसका जो एपिक या फिर जो लेजेंडरी nFTs है उसका प्राइस दिखाता हूँ। जैसे कि ये है लेजेंडरी वाले, इनका प्राइस आप देख सकते हो थाउजेंड डॉलर्स में, ये इनका एवरेज भी उतना ही चल रहा है। ये मतलब किसी भी मैच का बहुत ही अच्छा क्लिप होगा जिस कारण से। और साथ में अगर इनका एपिक वाला दिखाओ तो करीब इतने थाउजेंड में भी है, normal hundred, two hundred, three hundred dollars में। और और एक चीज़ दिखाता हूँ मैं, इसमें क्या आ गया, ये जो NFTs मिलता है हमें, जैसे कि इंडिया वाला ही दिखाता हूँ, icc वाला, इंडिया वाला बोल रहा हूँ बार बार, icc वाला nft जो है, ये जो है ये ऐसे फ़ोटोज़ नहीं है, ये कंप्लीट वीडियो है कमेंट कमेंट्री के साथ। तो जैसे कि मैंने ये मेरा nft जो है उसको अगर ओपन किया तो थोड़ा चला के दिखाता हूँ मैं आपको। मेरे पास जैसे वीडियो है इसका अलग से शूट किया हुआ, जैसे कि ये देखिए ये अभी हुआ है, लेकिन इसको मैं आगे फास्ट फॉरवर्ड नहीं कर सकता, तो जितना आता है वो दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए ऐसा होगा बिल्कुल कमेंट्री के साथ, और उसके बाद थोड़ा बहुत अलग क्लिप भी होगा। तो कुछ ऐसा है मतलब ये जो सिस्टम है। तो अभी पता नहीं कितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा, क्योंकि अगर एनबीए वाला भी देखें हम लोग तो कुछ कुछ nft से बहुत सस्ते में बिक रहा है। और इनका अगर पैक्स में जाए हम लोग, जैसे कि इंडिया में हम लोगों ने कितने में परचेस किया, नाइन डॉलर, फोर्टी नाइन डॉलर और two hundred and forty nine dollar. तो एवरेज अगर बात करें तो दस दस डॉलर के आसपास एक पैक हमें मिला है। और अगर इनकी बात करें तो इनका भी देखिए स्टार्टर पैक जो है कॉमन वाला जो है वो नाइन डॉलर का है। तो उसके हिसाब से देखें तो हो सकता है कि प्राइस डबल ही होगा अगर कॉमन वाले की बात करें। लेकिन अगर ये जो एपिक वाले हैं उसका प्राइस कहाँ तक जाएगा इनका, जैसे कि थाउजेंड डॉलर्स में क्या, और ये जो मैं आपको दिखा नहीं पाया, इनके जो ये लेजेंडरी वाले हैं वो तो मैं आपको दिखा नहीं पाया, उनका प्राइस तो मतलब करोड़ों में है इंडियन रुपीज़ की बात करें तो, जो ओपन नहीं हुआ था वो तो मतलब पता नहीं क्या हो सकता है। क्योंकि ये देखिए सिंपल चीज़ है, जो लोगों ने परचेस किया था वो जो सबसे हाईएस्ट कॉस्ट वाले हैं, जो मैंने अपनो आपको दिखा नहीं पाया, अभी खुल नहीं रहा था वो, वो ख़रीदा तो होगा इन्होंने इतने से ही, जैसे कि थाउजेंड डॉलर में या फिर नाइनटीन में मिल गया होगा उनको, लेकिन उसका जो कॉस्ट गया है वो मतलब करोड़ों में गया है और लोग खरीद भी रहे हैं। वो वही एपिक वाले मोमेंट जो है, एपिक मतलब लेजेंडरी वाले मोमेंट्स जो है वो तो वैसा है। तो क्या होगा आगे ही पता चलेगा। और कुछ कुछ लोग होंगे जिनके पास बहुत अच्छे अच्छे पैक्स मिले, अच्छे अच्छे NFTs मिले, उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो बस यही था इस वीडियो में, और आगे बनाता रहूँगा ऐसे टाइप के वीडियोस, और इसके भी अपडेट जो आएगा वो भी बनाऊँगा मैं। अभी तो क्रिप्टो के बहुत सारे अलग-अलग प्रोजेक्ट में मैं ऐसे ही मतलब इन्वेस्ट करके रखा है, और क्या अपडेट है उसके रिगार्डिंग भी एक वीडियो बनाने का सोच रहा हूँ मैं, कौन-कौन से प्रोजेक्ट में मैं अभी मतलब काम कर रहा हूँ, काम नहीं मतलब किसमें इन्वेस्ट करके रखा है, तो आगे बताएंगे वीडियो में। तो अभी के लिए बस इतना ही था। Thank you for watching this video and stay connected.